जारकन की दुमका जिले में एक तरफा प्यार में सनकी आसिक ने बारवे में पढ़ने वाली एक छात्रा पर पेट्रॉल डाल कर आग लगा दी आपको बता दे पीड़ता अंकिता कुमारी नगर थाना छेतर के जरोवा डील मौल लेकी रहने वाली है वही घटना के बाद अंकिता को गंभेर हालत में फूलो जानो मेडिकल कॉलिज अस्पिताल में भरती कराया गया जहां घटना के जानकारी मिलते ही कारेपालक डंड अधिकारी चंद्रजीत सिंग और स्टी पीयो नुर मुस्तवा हॉस्पिटल पहुच कर पूस्ताश कर रहे हैं आपको बता दे शारुक हुसेन ने अंकिता के उपर उस वक्त पिट्रॉल डाल कर आग लगा दी जब वा अपने घर में सोई हुई थी आज सुबा सारुक उसके घर पहुचा और खिड़की से पहले उस पर पिट्रॉल डाला और माचिस जला कर उसे आग के हवाले कर दिया आरोपी को ग्रफतार कर उसे पूस्ताश भी की जा रही है वही पीड़ता के घरवालों का कहना है कि पिछले कुछ दिनों से पड़ोस का ही शारुक लगातार अंकिता को परिशान कर रहा था उसने कहीं से उसका मोबाइल नंबर जुगार कर लिया था और लगातार फोन कर दोस्ती करने की बात कह रहा था अंकिता जब उससे जिकड़ी तो शारुप ने कहा कि अगर वा उसका कहना नहीं मानेगी तो वा उसे जान से मार डालेगा आज सुबा शारुप ने इस घटना को अंचाम दे दिया वही पूरे मामले की जाच करने पहुचे दुमका एजटी पियो नूर मुस्तपा ने बताया कि मामला एक तरफा प्यार का है और शारुप ने अंकिता को जला कर मारने का प्यास भी किया है वही इस मामले में जरूरी कानूनी कारवाही की जा रही है ब्यूरे रपोर्ट आई पियन